पीसीएस जे 2022 के असफल अभ्यर्थियों को मिलेगी नौकरी दोस्तों। यूपीपीएससी ने अचयनित अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रारूप में मांगी सूचनाएँ। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पीसीएस परीक्षा की तरह उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन जैसी महत्वपूर्ण परीक्षा में साक्षात्कार तक पहुँचने के बाद अचयनित मेधावी अभ्यर्थियों को भी निजी संस्थानों में रोजगार उपलब्ध कराएगा। इसके लिए आयोग ने पीसीएस जे 2022 के इच्छुक अचयनित अभ्यर्थियों से आवश्यक सूचनाएँ मांगी हैं। अभ्यर्थियों को 20 नवंबर 2023 तक अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से आयोग की email ID N S M U N two two at the rate Gmail dot com पर अपने प्रार्थना पत्र प्रेषित करने होंगे। ईमेल आईडी है दोस्तों एन एस एम यू एन बाईस at the rate Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पर अपने प्रमाण प्रार्थना पत्र प्रेषित करने होंगे। इसके तहत अभ्यर्थियों को पीसीएस जे 2022 में अपना अनुक्रमांक, साक्षात्कार की तिथि, नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, लिंग, शैक्षणिक अर्हताएँ और पत्राचार का पता या मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर की जानकारी देनी होगी। आयोग ने पीसीएस जे परीक्षा 2022 का परिणाम 30 अगस्त 2023 को घोषित किया था। पीसीएस जे के 303 पदों पर भर्ती के लिए 16 से 28 अगस्त तक चले इंटरव्यू में नौ सौ उनसठ अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इंटरव्यू में अभ्यर्थियों की शत प्रतिशत उपस्थिति थी। आयोग ने 302 पदों पर अभ्यर्थियों को अंतिम रूप से चयनित घोषित किया था, जबकि छह सौ सत्तावन अभ्यर्थी सफल नहीं हो सके थे। आयोग ने इन्हीं अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रारूप पर सूचनाएँ मांगी हैं। अन्य भर्तियों में भी व्यवस्था लागू करने की तैयारी। पीसीएस परीक्षा में नई व्यवस्था के लागू होने के बाद अन्य भर्तियों को भी इसमें शामिल किए जाने की तैयारी है, जिनमें लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर चयन होता है। उसमें सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा, राज्य कृषि सेवा भर्ती शामिल हैं। आयोग के सूत्रों के अनुसार जल्द ही सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा भर्ती के अभ्यर्थियों के भी आवेदन मांगे जा सकते हैं।